जय हिंद दोस्तों। तो आज हम देखेंगे अपने सेट नंबर 47 को, अपनी 5000 प्लस MCQ MARATHON series को। तो दोस्तों लेक्चर की pdf के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा so please subscribe the channel. So दोस्तों आज भी क्या है कि हम अपने इस लेक्चर के अंदर में 10 क्वेश्चंस को देखेंगे। तो जो हमारे क्वेश्चंस है वो 461 से 470 के बीच में रहने वाले हैं। तो आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, in the context of the Mughal court cornice, Zameen Bosh, Chehar Taslim were forms of. तो यहाँ पर पहला ऑप्शन कह रहा है title givens to nobility, feature feast to celebrate Mughal victories, salutation for the ruler, और डी कह रहा है म्यूजिकल परफॉर्मेंसेस। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि इसका आंसर होगा सैल्यूटेशन फॉर द रूलर्स। तो यहाँ पर क्या है कि जो मुगल एक तरीके से एम्पायर था ना, इसके अंदर में क्या होता था, जैसे ये बाबर हो गया, हुमायूं, अकबर, तो यहाँ पर जो भी राजा होते थे तो इनको क्या है कि एक तरीके से सैल्यूटेशन का मतलब होता है सलाम करना। तो सलाम करने के बहुत सारे तरीके होते थे। जैसे हम बात करें आज की डेट में कैसे होता है, नमस्ते करते हैं हम हाथ जोड़कर। तो यहाँ पर क्या है कि ऐसे ही जो कॉर्निश होता था इसके अंदर में क्या करा जाता था, जो एक राइट हैंड है इस राइट हैंड को अपने माथे के पास लेकर के लाया जाता था, फिर उसके बाद में यानी कि सर झुका करके सलाम करा जाता था। फिर जमीन बोस के अंदर में क्या होता था, दोनों हाथों को मतलब फोल्ड करके, यानी कि एक तरीके से क्या हो गया, ये एक आदमी हो गया, तो यहाँ पर ये दोनों हाथों को फोल्ड करेगा इस तरीके से, और यहाँ पर क्या है कि फिर ये आगे की तरफ झुकेगा इस तरीके से, ये सलाम करेगा। और चेहर तस्लीम, चेहर का मतलब हो गया चार बार। तो यहाँ पर क्या है कि ये आदमी है ना, तो इस तरीके से पहले अपने दोनों हाथों को आगे फैलाएगा, फिर आगे यानी कि चार बार यानी कि सर झुकाएगा, तो इसको बोला जाता है चार तस्लीम। तो ये हो गया सैल्यूटेशन फॉर द रूलर। तो हमारा आंसर इसमें सी हो जाएगा। अब सेकंड क्वेश्चन को देखेंगे। कह रहा है which of the following statement is या are not correct regarding the arts of Indus valley civilization. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में बात कर रहा है, तो हमको पता है कि जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन का टाइम पीरियड है, जैसे 2300 से लेकर के 1700 बीसी के टाइम पीरियड वाला। तो यहाँ पर कह रहा है कि bronze casting was widely practised by the Harappans. तो यहाँ पर कह रहा है कि जो ब्रॉन्ज है ना, एक तरीके से क्या है कि बहुत वाइडली तरीके से यानी कि बहुत ह्यूज क्वांटिटी में प्रैक्टिस करी जाती थी हड़प्पन्स के द्वारा। तो यहाँ पर क्या कि जैसे हम यहाँ पर फोटो में देख रहे हैं, यहाँ पर क्या है कि ये डांसिंग गर्ल की फोटो हो गई, यहाँ पर क्या है कि हमको ये ब्रॉन्ज स्टैचू देखने को मिलते थे, जैसे ये एलिफेंट हो गया, यहाँ पर बुल हो गया। तो यहाँ पर क्या है कि हम साफ-साफ देख सकते हैं कि जो ब्रॉन्ज एक तरीके से बहुत ज़्यादा यूज़ का होता था। तो ये स्टेटमेंट क्या है कि हमारी वैसे तो ठीक है। अब सेकंड ऑप्शन कह रहा है कि every Harappan seal was engraved in a pictographic script, यानी कि जो हड़प्पन्स की सील थी, तो यहाँ पर क्या है कि सील देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर क्या है कि हम कह सकते हैं कि सील के ऊपर एनिमल की फिगर भी है, यानी कि ये बुल देखने को मिल रहा है, बुल के साथ में कुछ लिखा हुआ भी देखने को मिल रहा है, यानी कि पिक्चर भी देखने को मिल रही है और कुछ इंस्क्रिप्शन भी हमको देखने को मिल रहा है। तो ये वाली स्टेटमेंट भी हमारी ठीक है, यानी कि उस टाइम पर।
अब सेकंड थर्ड कह रहा है कि polychrome pottery and inscribed ware. तो इंस्क्राइब इंसाइज्ड वेयर का मतलब होता है जो कटे पिटे एक तरीके से बर्तन होते हैं ना, तो यहाँ पर क्या है कि ये बोल रहा है कि जो कटे हुए बर्तन वगैरह देखने को मिलते हैं, हमको कटे फटे बर्तन बहुत भरपूर मात्रा में देखने को मिलते हैं एक तरीके से जो डेली यूज़ में करे जाते थे इंडस वैली सिविलाइजेशन में। तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर आप फोटो देखोगे ना तो यहाँ पर जब भी हमको एविडेंस मिला तो जैसे ये पॉट वगैरह हो गए, तो हमको क्या है कि एक सही तरीके से यानी कि कटे फिटे ना होकर के पूरे अच्छी शेप में देखने को मिले। तो हमारी दो स्टेटमेंट ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट हमारी गलत है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि कौन सी स्टेटमेंट ठीक नहीं है, तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा सी, यानी कि थर्ड स्टेटमेंट गलत है। अब थर्ड क्वेश्चन को देखेंगे, क्या रहा है, consider the following statement about Karaikal Ammaiyar, a woman devotee to early Bhakti tradition. तो दोस्तों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगाना अपने PRELIMS 2023 के लिए, क्योंकि अब आप यहाँ पर ऐसे समझो ये क्या है कि हमारा इंडिया हो गया, तो हमको क्या है कि इंडिया यानी कि नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया में क्या है कि एक तरीके से डिवीजन देखने को मिलता है। तो जब आपने देखा होगा सबसे पहले जो हमारा भक्ति मूवमेंट है, यानी कि हम कह सकते हैं एट्थ सेंचुरी यानी कि एट्थ एडी से यहाँ पर जो केरला वाला रीजन है, यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ से स्टार्ट होता है और क्या है कि साउथ से स्टार्ट होता है, बाद में नॉर्थ इंडिया की तरफ ये मूव करता है, यानी कि थर्टींथ एडी सेंचुरी के आसपास में क्या है कि ये नॉर्थ इंडिया में देखने को मिलता है। तो अब हमने देखा था कि जैसे साउथ इंडिया में क्या है कि दो चीज़ें हमको देखने को मिलती है, एक अलवर्स देखने को मिलता है और एक नयानार्स। तो एक को उल्टा कर दो यहाँ से, तो जो अलवर्स थे वो विष्णु जी की पूजा करते थे और जो नयानार्स थे ये शिव जी जी की पूजा करते थे, है ना। तो अब यहाँ पर क्या रहा है कि ये जो कराईकल अम्मैयार है, तो दोस्तों अब यहाँ पर क्या है कि साउथ इंडिया के अंदर में हमको एक टेक्स्ट देखने को मिलता है। तो ये क्या है कि जो हिंदू भगवानों की पूजा करते थे 63 ऐसे संत थे, तो उन 63 में से एक संत थी ये कराईकल अम्मैयार। तो ये क्या है कि ये लेडी थी, याद रखना है ना। तो अब यहाँ पर क्या है कि अगर आप एक बुक देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि ये इस बुक के अंदर में तो ये जो तिरसठ हिंदी मतलब हिंदू भगवान यानी कि शिव जी जी को पूजा करने वाले ये तमिल सेंट हुआ करते थे, तो इनकी स्टोरी है। तो इनकी स्टोरी के अंदर में एक स्टोरी इसमें ये बता रखी है कि एक टाइम पर क्या है कि ये बहुत बड़ी शिव जी की भक्त हुआ करती थी। तो अब इनकी जब शादी हो जाती है, यानी कि जो इनके हस्बैंड थे ना, ये बहुत ज़्यादा कंजूस हुआ करते थे। तो ऐसे ही क्या है कि एक तरह तो शिव जी जी एक दिन इनकी एक तरीके से कहते हैं कि परीक्षा लेने के लिए आते हैं कि साधु का भेष बदल करके। तो यहाँ पर क्या है कि जब वो भेष बदल करके आते हैं तो यहाँ पर क्या है कि दो आम होते हैं, तो दो आम को क्या है, एक इनके पति का होता है, एक इनका होता है। तो एक क्या हो, तो एक आम क्या है, ये जब शिवजी जी आ जाते हैं तो इनसे क्या है परीक्षा लेते हैं, तो वो अपने हिस्से का आम इन्हें दे देते हैं, यानी कि ये लेडी इनको शिवजी जी को दे देती है जो ब्राह्मण का रूप बन के आए। फिर वो दूसरा आम भी लेने को मांगते हैं। फिर ऐसे ही करके क्या होता है कि ये आम तो दे देते हैं और फिर बाद में कहते हैं कि अब तो आम बची नहीं है, अब कहाँ से मैं आम लाऊं। तो यहाँ पर क्या है कि फिर वो अपनी झोली पसारती है, तो यहाँ पर कहती है कि हे भगवान जी मेरी रक्षा करो। इस तरीके से क्या है कि उनकी झोली के अंदर में आम आ जाता है। तो ये बातें वो अपने पति को बताती है। तो अब वो पति कहता है कि अच्छा ऐसी बात है, तो तू एक काम कर, मुझे भी आम लेके दिखा। तो ऐसे ही फिर वो भगवान जी के पास यानी कि ऐसे ही करती है तो उनकी झोली में फिर से आम आ जाता है। तो उनका जो पति होता है, अब वो सोचता है कि भैया ये तो लेडी दिव्या है, यानी कि इनमें दिव्या शक्ति है। तो फिर वो अपने आप को जो पति होता है ना, वो बहुत छोटा महसूस करने लगता है। तो वो जब वो छोटा महसूस करता है तो वो क्या करता है, अपनी पत्नी से दूर चले जाता है, दूसरे किसी देश में टापू में चले जाता है और वहाँ पर क्या है कि एक दूसरी शादी कर लेता है। तो जब वो दूसरी शादी कर लेता है तो उसकी क्या है, एक लड़की होती है। जब उसकी लड़की हो जाती है तो वो उस लड़की का नाम रखता है पुनीतवती। तो ये पुनीतवती क्या होता है कि ये उसकी पहली बीवी जो जिसमें दिव्या शक्ति देखता है वो उसका नाम होता है पुनीतवती। तो एक टाइम पर क्या होता है कि वो जब कई महीनों तक, सालों तक उसका पति नहीं आया तो ये पुनीतवती जो पहली बीवी होती है उसकी वो ढूँढने के लिए निकलती है। जब वो ढूँढने के लिए निकलती है तो वो उसको पता लग जाता है कि मेरे पति ने क्या है शादी कर ली दूसरी, उसकी एक लड़की भी हो गई। और उसके बाद में जब वो अपने पति से मिलती है तो वो पति उसकी मतलब पैर वैर छूता है। तो उस टाइम पर वो भगवान जी को याद करती है। तो एक तरफ वो कहती है कि भगवान जी मुझे इस ये शरीर वगैरह नहीं चाहिए। तो ये सारी क्या है कि स्टोरी देखने को मिलती है। फिर शिव जी जी इस लेडी को कहते हैं कि ए, मतलब पार्वती जी को बताती हैं कि ये क्या है कि ये मेरी अम्मा है, यानी कि इन्होंने बहुत पूजा पाठ दान वगैरह करा तो इन्होंने बहुत सारा खाना वाना दिया है शिव भक्तों को। तो ये सारी क्या है कि स्टोरी हमको इस नया नार, ये जो बुक है इस नया नार बुक के अंदर में क्या है कि 63 संत की देखने को मिलती है। सो दोस्तों कहानी तो ये बहुत लंबी है, अगर बताऊंगा तो बहुत टाइम लगेगा। तो ये सारा क्या है हमने थोड़ा बेसिक देखा। अब यहाँ पर कह रहा है कि ऑप्शन में she was a devotee of Vishnu, तो दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, ये शिव भक्त नहीं थी बहुत बड़ी। अब यहाँ पर सेकंड कह रहा है कि she adopted the path of extreme asceticism in order to attain her goal, यानी कि इन्होंने बहुत पूजा पाठ वगैरह करी, अगर गोल वोल को प्राप्ति करनी है तो ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो हमारा जो आंसर होगा यानी कि सेकंड स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। अब यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है नदन ब्लैक पॉलिश्ड वेयर यानी कि NBPW phase in ancient industry Indian history show the emergence of which of the following. तो दोस्तों ये एनबीपीडब्ल्यू की बात कर रहा है, तो यहाँ पर आप फोटो में देखोगे ये क्या है कि हमारी नर्दन ब्लैक पॉलिश्ड वेयर देखने को मिलती है। तो एक तरीके से क्या है कि ये बर्तन वगैरह हमको देखने को मिलते हैं। तो ये क्या है कि आपने देखा होगा कि जो हमारा वैदिक पीरियड है, तो वैदिक पीरियड भी हमको दो टाइम के देखने को मिलता है, एक होता है लेट अर्ली वैदिक पीरियड, एक होता है लेटर वैदिक पीरियड। तो अर्ली वाला होता है 1500 से लेकर के 1000 बीसी वाला, है ना, और जो लेटर वैदिक पीरियड होता है वो हमको 1000 से लेकर के 600 बीसी तक देखने को मिलता है। तो अब ये जो हमको एक तरीके से ये लेटर वैदिक पीरियड है ना, हमको इसके अंदर में आयरन यानी कि आयरन का एविडेंस पहली बार देखने को मिलता है इस आयरन एज में। तो आयरन एज आयरन देखने को मिलता है। सेकंड हमको एन बी पी डब्ल्यू यहाँ पर देखने को मिलती है। तो हमने इससे पहले देखा था कि हमारी एक ट्रिक है, यानी कि साइंस हमने पढ़ी है, साइंस से हो गई हमारी स्टोन एज, सी से कॉपर एज, आई से आयरन एज, है ना। तो ये सारी चीज़ें हमने देखी। तो याद रखना जो हमको लेटर वैदिक पीरियड है यहाँ पर हमको आयरन के एविडेंस देखने को मिलता है। फिर नदन ब्लैक पॉलिश्ड वेयर के भी एविडेंस देखने को मिलता है, यानी कि यहाँ से इनका स्टार्टिंग देखने को मिलती है। तो ये नदन ब्लैक पॉलिश वेयर की बात कर रहा है, यानी कि इमरजेंस की बात कर रहा है। तो अब यहाँ पर कह रहा है कि punch marked coins of silver in trade and commerce, यानी कि इस टाइम पीरियड के दौरान में हमको पंच मार्क कॉइन्स देखने को मिलते थे सिल्वर के व्यापार के अंदर में। तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। सेकंड कह रहा है urban centre for the first time in Indian history, यानी कि ये वाला जो टाइम पीरियड है ये पहली बार अर्बन सेंटर बोला जाता था। तो दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, क्योंकि हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन को बोला जाता है फर्स्ट अर्बन सेंटर, क्योंकि हमने इसके अंदर में देखा है कि कैसे टाउन प्लानिंग करी गई है, यानी कि बिल्कुल 90 डिग्री यानी कि ग्रिड सिस्टम फॉलो करा गया। हर घर के अंदर में हमको सिमेट्री देखने को मिलती है, हर घर के अंदर में ड्रेनेज सिस्टम देखने को मिलता है। तो पहली अर्बनाइजेशन जो इंडिया की है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन को बोलते हैं। और अगर सेकंड अर्बनाइजेशन की बात करें तो जो मौर्यन एम्पायर है ये उसको बोला जाता है। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। अब थर्ड कह रहा है कि guild system leading to a craft specialisation. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जैसे सबसे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन आई, फिर यहाँ पर क्या है कि हमारा वैदिक पीरियड आया, वैदिक पीरियड में भी अर्ली के बाद में लेटर वैदिक पीरियड। तो ये वाला जो टाइम पीरियड था ना, हमारा व्यापार बहुत ज़्यादा फलने फूलने लगा, हमको गिल्ड सिस्टम वगैरह देखने को मिलता है। तो ये वाली स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर कह रहा है कि इनमें से कौन सा आंसर ठीक है, यानी कि हमारी वन और थ्री जो स्टेटमेंट है यहाँ पर वो ठीक हो जाएगी। अब फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे। कह रहा है recently seen in the news mission Vatsalya has been launched for which one of the following reasons. तो दोस्तों यहाँ पर जब भी कोई स्कीम निकाली जाए या फिर कोई मिशन सरकार के द्वारा निकाला जाए तो सबसे पहले हमारा काम ये होगा कि इसका मतलब क्या होता है। तो देखो मिशन का मतलब तो हो गया जैसे कोई मिशन होता है, लेकिन ये जो वत्साल्य ना, ये वर्ड हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे वत्साल्य मतलब क्या होता है कि एक तरीके से वत्स माने जैसे बच्चे होते हैं ना, वत्स कि जियो वत्स, तो यहाँ पर बच्चे हो गया। तो एक इसका मतलब ये होता है कि जो माता पिता अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं, तो इस वत्सल्य का मतलब ये भी होता है। तो सरकार को तो अभी देखो बिना कोई ऑप्शन पढ़े हम ये कह सकते हैं कि ये कोई स्कीम होगी या फिर कोई मिशन है जो बच्चों से रिलेटेड होगा। तो जब इंडिया की बात करी जाएगी यानी कि बच्चों का अपलिफ्टमेंट होगा उनका, ये तो इनके क्या है कि ये सारे चीज़ों में ये कोई स्कीम या मिशन होगा, तो इस टाइप से हम आइडिया लगा सकते हैं। अब यहाँ पर अपना ऑप्शन को पढ़ेंगे, कह रहा है to secure a healthy and happy childhood for every child in India. So दोस्तों पहली स्टेटमेंट पढ़ते ही हमको लग रहा है कि ये हमारा आंसर होगा, लेकिन हम नीचे और इस ऑप्शन को पढ़ेंगे। कह रहा है provide social security to people during old age. तो दोस्तों ये तो साफ साफ गलत हो जाएगी। To support women affected by violence in private and public spaces within their within the family community and at the work place. तो ये वुमेन से रिलेटेड हो गई, ये गलत हो गई। डी कह रहा है to address health issues of transgender person and provide comprehensive medical insurance scheme for them. तो दोस्तों ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, हमारा आंसर होगा ए, क्योंकि ये बच्चों से रिलेटेड है। तो हमारा जो आंसर है ना वो क्वेश्चन के अंदर ही छुपा हुआ है। तो यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन ये होगा।
अब सिक्स क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है consider the following statement regarding Samkhya school of philosophy. तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले अपने बेसिक से स्टार्ट करेंगे। तो हम क्या कि अपना आर्ट एंड कल्चर जब पढ़ते हैं तो हमने इससे पहले भी देखा था कि हमारे जो एक तरीके से स्कूल्स ऑफ फिलोसफी है, हमने दो तरीके से इसको क्लासीफाई कर रखा है। एक ऑर्थोडॉक्स हो गया, दूसरा हो गया हेट्रोडॉक्स। तो अब इसके अंदर में क्या होता है कि ऑर्थोडॉक्स वो होते हैं जो कहते हैं कि भैया यानी कि वेदास को सुप्रीम मानते हैं, और जो हेट्रोडॉक्स होते हैं वो वेदा को सुप्रीम नहीं मानते, यानी कि इसको क्रिटिसाइज करते हैं वेद को। तो अब ये वेद है ना, इसमें भी हमने दो पार्ट में क्लासिफिकेशन कर रखा है, एक कर रखा है अथीस्ट है ना, और एक कर रखा है थीस्ट, यानी कि जो अब यहाँ पर क्लासीफाई कर रखा है गॉड को लेकर के, यानी कि ये जो अथीस्ट है ये कहता है कि भैया गॉड वॉड कुछ नहीं होते, यानी कि भगवान को ये मानते ही नहीं है, और लेकिन जो थीस्ट होता है ये भगवान को मानते हैं। तो अब देखो इसके अंदर में क्या होता है, अथीस्ट के अंदर में जैसे वंश, यानी कि इसकी ट्रिक बना रखी है वंश, यानी कि इसके अंदर में क्या हो गया, एक सांख्य स्कूल हो गया है ना। अब यहाँ पर न्याय हो गया, वैशेषिक हो गया, तो यहाँ पर ये तीन आते हैं। फिर यहाँ पर थीस्ट यानी कि जो भगवान को मानते हैं, जैसे द्वैत, अद्वैत, वेदांत ये आ गए। और हेट्रोडॉक्स में आते हैं हमारे जैसे बुद्धिज्म, जैनिज्म और यहाँ पर चरवाक स्कूल। तो यहाँ पर बात करी जा रही है सांख्य स्कूल की। तो ये जो सांख्य स्कूल है ना, आपने नाम सुना होगा महर्षि कपिला। तो ये स्कूल के बारे में यानी कि इन्होंने बताया। तो यहाँ पर ये दो चीज़ें बताते हैं इस स्कूल के अंदर में, यानी कि पूरी दुनिया के अंदर में हमको दो चीज़ें देखने को मिलती है। एक यहाँ पर बताया पुरुष, दूसरा बताया प्रकृति, है ना। तो प्रकृत, तो प्रकृति का मतलब हो गया जैसे नेचर को बताया, और यहाँ पर पुरुष यानी कि इंसान यानी कि माइंड के बारे में बताया। तो यहाँ पर इन्होंने बताया कि इन, इंसान जो कैसे सेल्वेशन यानी कि मोक्ष कैसे प्राप्त कर सकता है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया कि अगर इंसान नॉलेज को एक्वायर कर ले तो यहाँ पर क्या है, वो मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है। तो याद रखना इसमें नॉलेज वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। अब यहाँ पर क्या है, और ये कहते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर में यानी कि अब इस दुनिया को बनाया किसने, तो यहाँ पर कहते हैं कि इंसानों ने, मतलब नेचर ने दुनिया को बनाए है, ना कि भगवान ने, क्योंकि आपको पता है कि ये क्या है, अथीस्ट की कैटेगरी में आते हैं, यानी कि भगवान को मानते ही नहीं है। तो यहाँ पर क्या है कि नेचर को बना, मतलब नेचर ने बनाया है पूरी दुनिया को, ना कि भगवान ने। तो ये क्या है, हमने बेसिक को जाना। तो अब इसके ऑप्शन को पढ़ेंगे। पहला ऑप्शन क्या रहा है, according to it a person can attain salvation through the acquisition of real knowledge, ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। सेकंड कह रहा है the world owes its creation and evolution more to nature और प्रकृति देन टू गॉड, ये भी ठीक हो जाएगी, यानी कि नेचर ने इवोल्यूशन करा है अर्थ का या पूरी दुनिया का, ना कि भगवान ने। अब थर्ड कह रहा है in the beginning the Samkhya school of philosophy was materialistic. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि ये भी स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी, मैटेरियलिस्टिक था हमारा ये सांख्य स्कूल। तो यहाँ पर क्या है कि हमारी तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक हो जाएगी।
सेवंथ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है with reference to the self amplifying mRNA vaccine consider the following statement. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले हम जानेंगे बेसिक को। तो आपने देखा वैक्सीन क्या है, ये मतलब एक वर्ड है ये वैक्सीन। तो हमने देखा कोविड नाइन्टीन के दौरान में भी क्या कि हमने भी वैक्सीन लगाई। तो एक तरीके से क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर में यानी कि कोई भी अगर बीमारी होती है ना तो उसके अगेंस्ट में एक ऐसा एंटीजन प्रोड्यूस करता ताकि उससे ये लड़ सके। तो हमारी बॉडी के अंदर में क्या है, ये इम्यूनिटी को ये बढ़ाता है। तो अब यहाँ पर ये डिफरेंट टाइप्स की वैक्सीन हमको देखने को मिलती है। तो आपने नाम सुना होगा जैसे इनएक्टिवेटेड वैक्सीन हो गई है ना, और यहाँ पर आपने सुना होगा जैसे लाइव एटीन्यूएटेड वैक्सीन हो गई। तो अब यहाँ पर ऐसे समझो, सपोज करो ये कोरोना वायरस है, है ना, कोरोना वायरस समझो, कोई भी वायरस समझो। तो अब यहाँ पर क्या है कि अगर इस वायरस को मार दिया जाए और इसकी यानी कि वैक्सीन अगर बना दी जाए और है ना, यानी कि कोरोना वायरस को मारा और वैक्सीन बनाई, तो यानी कि जब हम वैक्सीन लगाएंगे ना तो ये जो कोरोना वायरस है मरा हुआ हमारी बॉडी के अंदर में आएगा। तो अब इसके क्या कि कुछ बेनिफिट्स भी होंगे, कुछ साइड इफेक्ट्स भी होंगे। तो ये जो डिफरेंट टाइप्स की वैक्सीन है ना, तो इनके बेनिफिट्स को देखते हुए प्रोड्यूस करा जाता है पूरी दुनिया के अंदर में। तो यहाँ पर किल्ड फॉर्म में यहाँ पर रखा जाता है। एटीन्यूएटेड जो वैक्सीन होती है इसके अंदर में जो वायरस होता है ना वो वीक होता है, यानी कि वायरस तो होता है लेकिन यहाँ पर कमजोर फॉर्म में होता है, तो हमारी बॉडी के अंदर में ये डाले जाते हैं। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पर आप समझो थर्ड क्या होती है, एक सब, सब यूनिट करके ऐसी वैक्सीन होती है, यानी कि जो वायरस है ना, सपोज करो ये पूरा वायरस है, इस वायरस का थोड़ा सा पार्ट ले लिया दस पंद्रह परसेंट वाला, तो यहाँ पर क्या है कि सब यूनिट करके ऐसे वायरस होता है, अब वो बना के डाला जाता है। अब यहाँ पर आपने देखा होगा चौथा वायरस क्या होता है, आर एन ए वायरस होता है। तो अब यहाँ पर क्या है कि इसमें हम कह सकते हैं एम आर एन ए वायरस। तो ये है एक तरीके का मैसेंजर आर एन ए वायरस। तो यहाँ पर आप ऐसे समझो ये क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर में ये मैसेज लेकर के जाता है, यानी कि हमारी बॉडी के अंदर में ये क्या है कि हम ना तो वायरस को डालते, यानी कि ये हमारी बॉडी के अंदर में प्रोटीन क्रिएट करता है, और ये प्रोटीन जब हमारी बॉडी के अंदर में बन जाएगा तो हमारी बॉडी को ये बता देगा, सपोज करो ये कोरोना का वायरस हमारी बॉडी के अंदर में आ गया, तो ये हमारी बॉडी के अंदर में ऐसा प्रोटीन बना देगा कि ये प्रोटीन जो है इस कोरोना वायरस से लड़ेगा। तो ये एम आर एन ए वैक्सीन इसको बोला जाता है, और ये क्या है कि बहुत ही कम टाइम पीरियड में बनाई जाती है। इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलता है अगर हम ट्रेडिशनल वैक्सीन से कंपेयर करें तो। और ये याद रखना ये क्या है, एक ये एडवांस फॉर्म ऑफ वैक्सीन देखने को मिलती है। और यहाँ पर क्या है कि जो मॉडर्ना की वैक्सीन थी, फाइजर की वैक्सीन थी, ये एम आर एन ए वैक्सीन के ऊपर देखने को मिलती है। तभी आपने देखा होगा कि जैसे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया, जो यूएसए की कंपनियां इन्होंने बहुत जल्दी से ये एम आर एन ए वैक्सीन को बना दिया। तो अब यहाँ पर क्या है कि ये सारा हमने बेसिक को देखा, अब इसके ऑप्शन को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर क्या रहा है, these vaccine promise the flexibility of plasmid DNA vaccine with enhanced immunogenicity and safety.
तो एक तरीके से प्लास्मिड डीएनए का मतलब ऐसे समझो ये क्या कि हमारी बॉडी के अंदर में प्रोटीन वगैरह बनाती है, ना कि कोई बाहर से उसको लेकर के आती है वायरस को। तो ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। सेकंड कह रहा है basic advantage is that it requires a smaller dose than traditional RNA vaccine. तो ये वाली स्टेटमेंट भी ठीक हो जाएगी। तो हमारा जो आंसर होगा यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। अब एट्थ क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है consider the following pairs regarding the dances of India and their regions. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमारा आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर क्या है कि हमारे ना बहुत एक तरीके से समझो ये इंडिया हो गया, तो इंडिया में क्या है कि बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी देखने को मिलती है रिलीजन से लेकर के लैंग्वेज तक। तो यहाँ पर क्या है कि डिफरेंट स्टेट्स के डिफरेंट डांस देखने को मिलता है और इन स्टेट्स के अंदर में भी बहुत सारे रीजन्स है जहाँ पर सेपरेट डांस देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये क्या है कि लिस्ट बहुत ज़्यादा लंबी है, तो यहाँ पर क्या है इसकी कोई ट्रिक समझ में नहीं है, तो ये क्या है कि आपको खुद ही याद करने पड़ेंगे। जैसे यहाँ पर कह रहा है कि ये लावनी डांस है, तो ये कह रहा है कि वेस्ट बंगाल का है, तो दोस्तों ये लावनी डांस क्या है कि ये महाराष्ट्र का है, तो इसकी क्या है कि हमको याद करनी होंगी। अब ऐसे गिद्धा, गिद्धा क्या है, ये पंजाब का डांस है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अब यहाँ पर भवाई जो है गुजरात का है, तो यहाँ पर क्या है कि हमारा जो है सेकंड और थर्ड आंसर ठीक होगा, यानी कि बी वाला। अब नाइन्थ क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है with reference to Rig Vedic period consider the following statement. तो दोस्तों हमने जैसे देखा कि ये हमारा क्या है कि एंशिएंट हिस्ट्री का है, तो जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन आया था हमारा, फिर उसके बाद में वैदिक पीरियड आया। वैदिक पीरियड भी हमको दो पार्ट में देखने को मिलता है, अर्ली और लेटर। तो जो हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन का टाइम पीरियड था वो 2300 से लेकर के 1700 बीसी तक था, और ये क्या है कि 1500 से लेकर के 1000 बीसी तक था अर्ली वैदिक पीरियड, और लेटर वैदिक पीरियड था 1000 से लेकर के 600 बीसी वाला। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि आप देखोगे ये 1700 से लेकर के दो सौ सात पंद्रह सौ वाला, यानी कि जो 200 बीसी का टाइम पीरियड है ना, एक तरीके से क्या है कि इतिहासकारों को पता नहीं है कि इस टाइम पीरियड में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, तो ये वाला टाइम पीरियड पता नहीं है। तो ये ऋग्वेद की बात कर रहा है, तो कह रहा है कि cattle rearing was the dominant occupational activity. तो दोस्तों यहाँ पर देखो हमने जैसे इससे पहले देखा साइंस हमारी ट्रिक थी, यानी कि stone age, copper age, iron age, यानी कि हमको क्या है कि आयरन हमको कहाँ देखने को मिलता है, लेटर वैदिक पीरियड में देखने को मिलता है। तो जैसे ही लेटर वैदिक पीरियड में हमको आयरन देखने को मिलता है ना, यानी कि लोहा देखने को मिलता है, तो हमारी क्या है एक तरीके से एग्रीकल्चर बहुत मजबूत हो जाती है, क्योंकि जब तक इससे पहले क्या है लोग बाग बहुत यानी कि वुडन प्लाफ का यूज़ करते थे, तो ये क्या है कि इससे ज़मीन वगैरह खुद नहीं पाती थी। तो जब तक ज़मीन नहीं खुदेगी तो हमारी ज़मीन नहीं बोई जाएगी, तब तक खेती नहीं हो सकती। तो यहाँ पर क्या है कि इससे पहले वाले टाइम पीरियड में हमको एग्रीकल्चर नहीं देखने को मिलती थी, इसलिए इससे पहले वाले टाइम पीरियड में हमको एनिमल रियरिंग देखने को मिलती थी, या फिर आप कह लो पेस्टोरल नोमेडिज्म देखने को मिलता था, यानी कि लोग बाग एक जगह से दूसरी जगह जाते थे अपने एनिमल्स को लेकर के चारा खिलाने के लिए। तो हमको इस टाइम पीरियड में ये देखने को मिलता है। लेकिन जैसे ही यहाँ पर आयरन की खोज हो जाती है, हमारी एग्रीकल्चर क्या है, बहुत ज़्यादा भरपूर देखने को मिलती है। तो कभी कभार आपने भी पढ़ा होगा कि इस टाइम पीरियड से पहले पहले जो एग्रीकल्चर है वो सेकेंडरी एक्टिविटी में आता था, क्योंकि यहाँ पर अगर कोई कुछ भी जैसे तैसे करके बोलिया, वैसे तो बहुत ही कम थे, तो यहाँ पर क्या कि बाद में एग्रीकल्चर बहुत अच्छी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर कह रहा है cattle rearing was the dominant occupational activity, यानी कि ऋग्वैदिक पीरियड की, यानी कि इस वाले की, पहले वाले के, तो ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। अब सेकंड कह रहा है Yajurveda Samhita was compiled during this period, तो दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। यहाँ पर ऋग्वेद की बात कर रहा है और ऋग्वैदिक पीरियड में यानी कि 1500 से 1000 बीसी वाले पीरियड में क्या है, आप ऐसे समझो जैसे यहाँ पर 1500 से 1200 पीरियड वाला जो यानी कि ये वाला टाइम पीरियड था, हमको ऋग्वेद देखने को मिलता है, यानी कि इसमें ऋग्वेद की उपत बनाई गया था, है ना, ऋग्वेद मिला था। तो लेटर वैदिक पीरियड में क्या है कि हमको बाद में यानी कि यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद का देखने को मिलता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि पोस्ट ऋग्वैदिक पीरियड में हमको यजुर्वेद देखने को मिलता है। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। अब यहाँ पर थर्ड कह रहा है most important god during this period was Indra, यानी कि जो अर्ली वैदिक पीरियड था हमको यहाँ पर कौन है, इंद्र देवता देखने को मिलते थे। तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। जैसे इंद्रदेव हो गए, अग्निदेव हो गए, है ना, वरुण देव हो गए, ये सारे भगवान देखने को मिलते थे। तो ये क्या है कि इंद्रदेव को एक तरीके से गॉड ऑफ द डिस्ट्रॉयर भी बोला जाता था। तो यहाँ पर कह रहा है हमारी कौन सी स्टेटमेंट ठीक है, तो हमारा आंसर यहाँ पर हो जाएगा वन एंड थ्री, यानी कि एट्थ क्वेश्चन यहाँ पर ठीक हो जाएगा। अब यहाँ पर टेंथ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है with respect to Delhi Sultanate consider the following statement. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमने देखा जो हमारी दिल्ली सल्तनत का टाइम पीरियड था, तो यहाँ पर क्या है कि हमने इसको देखा ये 1206 से लेकर के 1526 तक रहता है, है ना। और इसके अंदर में हमने पांच सल्तनत को देखा था। जैसे सबसे पहले यहाँ पर आती है स्लेव डायनेस्टी, जिसको एक तरीके से इब्रिक एक और मतलब दो तीन नाम है। फिर उसके बाद में हमने देखा इसके बाद में खिलजी डायनेस्टी आती है, तुगलक डायनेस्टी आती है, फिर उसके बाद में यहाँ पर आती है सैयद डायनेस्टी, फिर यहाँ पर लोधी डायनेस्टी आती है, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि हमको इसके टाइम पीरियड भी होने चाहिए, जैसे 1206 से लेके 1290 तक ये क्या है कि स्लेव डायनेस्टी रहती है। इसके अंदर में आपने देखा होगा कुतुबुद्दीन ऐबक था, ये सारे। फिर खिलजी डायनेस्टी जो है 1390 से लेकर के यहाँ पर 1290 से 1320 तक रहती है। फिर जो यहाँ पर तुगलक डायनेस्टी है वो 1390 से लेकर के 1451 तक हमको देखने को मिलती है, सॉरी 1320 से ये हमको 1390 तक देखने को मिलते हैं। फिर इसके बाद में सैयद डायनेस्टी 1390 से 1451 तक देखने को मिलते हैं। फिर लोधी डायनेस्टी 1451 से 1526 तक हमको देखने को मिलती है। तो यहाँ पर कह रहा है दिल्ली सल्तनत के बारे में। अब यहाँ पर ये ऑप्शंस को पढ़ेंगे। कह रहा है कि he defeated Mongols near Jhelum and extended power beyond Indus up to Peshawar. Second कह रहा है Ibn Battuta visited India during his reign. तो दोस्तों यहाँ पर जैसे इब्न बतूता की पीरियड की बात करी गई ना, तो यहाँ पर क्या है कि जब आपने आर्ट एंड एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ी होगी तो यहाँ पर क्या है कि जो मोहम्मद मोहम्मद बिन तुगलक था, तो इसके टाइम पीरियड में क्या है कि ये इब्न बतूता आया था मोरक्को से। तो ऐसे क्या है कि बहुत सारे ट्रैवलर्स आए थे, जैसे कि यहाँ पर निकोलो डी मोंटी आया था, इब्न बतूता आया था मोरक्को से, तो बहुत सारे ट्रैवलर्स आए थे। तो जैसा आपने देखा होगा यहाँ पर फाहियान हो गया है ना, हुएन सैंग हो गया, तो ये सारे आए थे किसके टाइम पीरियड में आए। जैसे फाहियान आया चंद्रगुप्ता सेकंड के टाइम पीरियड में, हुएन सैंग आया हर्षवर्धन के टाइम पीरियड में, और ये इब्न बतूता आया मोरक्को से मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पीरियड में। तो ये क्या है कि हमने ये अब हमको लग रहा है कि हाँ भैया तुगलक डायनेस्टी के बारे में बात कर रहा है और ये मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में कह रहा है। ही सेटअप दीवान ए आमिर कोई, यानी कि department of agriculture to boost cultivation in the Doab region. तो दोस्तों यहाँ पर अब हमको पूरा कंफर्म हो गया कि ये मोहम्मद बिन तुगलक की बात कर रहा है। तो यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, तो हमारा आंसर होगा डी मोहम्मद मोहम्मद बिन तुगलक। तो यहाँ पर देखो तुगलक डायनेस्टी की बात कर रहा है, तो तुगलक डायनेस्टी की अगर हम बात करें तो हमारा जो इसका टाइम पीरियड है ना वो 1320 से लेकर के यहाँ पर क्या है तेरह सौ तेरह सौ इक्यावन तक हम 1390 तक देखने को मिलता है, है ना। तो अब यहाँ पर इस डायनेस्टी का जो फाउंडर था वो था घियासुद्दीन तुगलक। इसके टाइम पीरियड की बात करें तो 1320 से लेकर के 1325 तक रहता है। फिर उसके बाद में आता है ये मोहम्मद बिन तुगलक, तो इसका जो टाइम पीरियड होता है वो 1325 से लेकर के 1351 तक होता है ना। तो जब ये 1351 के बीच में इसका टाइम पीरियड होता है तो इसने बहुत सारे रिफॉर्म्स लिए थे अपने टाइम पीरियड में। जैसे इसने टोकन करेंसी को इशू करा था, यानी कि जैसे आज की डेट में हम टोकन करेंसी देखते हैं ना, इसने उस टाइम पर लिया था, लेकिन एक तरीके से फेल कर गया था इसका सिस्टम। टोकन करेंसी इसने करा, तो इसने क्या करा, दिल्ली से अपनी जो कैपिटल है वो भैया शिफ्ट कर दी दौलताबाद। तो यहाँ पर क्या है कि ये उसके बाद में पहले तो दिल्ली से दौलताबाद लेकर के अपनी जनता को, फिर बाद में दौलताबाद से दिल्ली लेकर के गया। अब यहाँ पर क्या है कि एग्रीकल्चर का डिपार्टमेंट इसने सेटअप करा ताकि इसको क्या है बहुत सारे रिफॉर्म्स वगैरह मिल सके। तो और यहाँ पर याद रखना इसको मैड किंग के नाम से भी बोला जाता था। तो जब इसकी मृत्यु हो जाती है तो ये भी कहा गया था कि भैया अब जो है लोग आज़ाद हुए राजा से और राजा आज़ाद हुआ अपने लोगों से, तो इस तरीके की बातें करी जाती थी। सो दोस्तों ये थे हमारे आज के 10 question. So thank you guys.